Welcome back to my YouTube channel paper hacker. बेटा कैसे हो आप सभी लोग, कमेंट सेक्शन में बता दो एक बार। अ, अ, देखो समझ लो यहाँ की जो बात करने वाले हैं, आज हम बात करेंगे mjpru Rohilkhand university की, mjpru Bareilly. जो भी छात्र बरेली से हैं उन सभी छात्रों से कहना चाहेंगे कि आपके लिए मोस्ट important question लेके आए हैं। bsc 1st semester botany का पेपर है, बहुत ज्यादा, जैसे माइक्रोबायोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी आपका पेपर का नाम हो जाएगा। बेटा यहाँ यूनिट बाय यूनिट भी important question दे रखे हैं, लेकिन आपको बेटा सब क्वेश्चन नहीं पढ़ना है। देखो क्वेश्चन की बात करें तो बहुत क्वेश्चन मिलेंगे इस पेपर में आपको देखने के लिए। सारे क्वेश्चनों को, इन सारे क्वेश्चनों को नहीं पढ़ना है, मैं आपको जो बता रहा हूं उन क्वेश्चनों को ध्यान देना है, बाकी कोई भी क्वेश्चन को एक्स्ट्रा मत पढ़ना। मैं आपसे वादा करता हूं कि आपको कोई फेल करने वाला पैदा नहीं है। 85% आपको देखने को मिलेगा, लगभग 14 से 15 क्वेश्चन आज याद करना, बाकी कुछ एक भी क्वेश्चन देखने की जरूरत नहीं पड़ेगी। समझ रहे हैं आप मेरी बात को? ठीक है, जो समझदार हैं वो समझ जाते हैं, जो नहीं समझदार हैं वो नहीं समझ पाते हैं, इस बात की बात अलग है। लेकिन फिर भी आप बॉटनी के पेपर, आपके पास नोट्स, गेस पेपर जो भी है उसको ओपन कर लीजिए, उस पर टिक लगा लीजिए। यदि आपके पास नहीं है तो हमारे नोट्स को डाउनलोड कर पाएंगे, नोट्स का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। तो देखो यहां बात करने वाले बेटा सभी छात्रों से कह रहे हैं, यूनिट की बात करेंगे, यूनिट नंबर फर्स्ट की। यहां देखो माइक्रोबायोलॉजी एंड प्लांट पैथोलॉजी की बात करने वाले हैं। सभी छात्र ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करेंगे, ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करना है सभी को। और मैं आपको देखो अभी छात्र जो भी बीएड का एंट्रेंस देने वाले हैं, आपके भाई बहन को भी है, तो आप एंट्रेंस एग्जाम की तैयारी हम कराना स्टार्ट कर देते हैं। ठीक है, स्टार्ट कर देंगे अब जल्दी से जल्दी, इंपॉर्टेंट आपको क्वेश्चन देने के स्टार्ट करना है। सभी जो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर करेंगे, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर करना है वीडियो को। यहां देखते हैं, देखो पहला क्वेश्चन आपके सामने है बेटा, पहला क्वेश्चन आपके सामने है। इस क्वेश्चन का सभी लोग देखो, मैं आपको जो बताने वाला हूं इनको ध्यान से आप देखेंगे और टिक लगा लेंगे अपने बुक में। ठीक है, पहला क्वेश्चन पर टिक लगाएंगे जो होता है, आ, देखो सूक्ष्म जीवी कह सकते हैं, सूक्ष्म जीवियों का जो विसंकरण का विधि है वो किस प्रकार से की जाती है, सूक्ष्म जीवियों को विसंकरण करने की विधि क्या है, उस विधि को याद कर लेना, ये मोस्ट important question है, इसको आप याद करेंगे। ठीक है, उसके बाद में आता है देखो बैक्टीरिया को स्टेन करने की, मतलब किस प्रकार से स्टेन किया जाता है, तो ग्राम पॉजिटिव ग्राम नेगेटिव जो बैक्टीरिया होते हैं उनके बारे में याद कर लेना, ये मोस्ट important question है, टिक लगा लेंगे सभी लोग। ठीक है, उसके बाद में आता है देखो किण्वन, सूक्ष्म जैविक किण्वन क्या होता है, इसको आप याद करेंगे, इसको याद कर लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। ठीक है, और स्पेक्ट्रोफोटोमीटर का वर्णन किस प्रकार से, इसको क्वेश्चन को याद कर लेंगे। बस यहां से ये करना है, बाकी इन क्वेश्चनों को नहीं देखना, इन क्वेश्चनों को याद नहीं करना है, छोड़ दीजिए। यूनिट नंबर 2 में हमें क्या क्या देखना है देख लो। यूनिट नंबर 2 में हमें देखना है बैक्टीरिया की कोशिका की संरचना, बैक्टीरिया सेल की संरचना के बारे में देखना है, जीवाणु भोजी बैक्टीरिया की लाइफ साइकिल के बारे में देख लेना, और उसके बाद में सिर्फ हम देखेंगे जीवाणुओं के प्रकार, shape of bacteria most important है, आप इसको याद करेंगे। उसके बाद में हम जाएंगे नीचे, देखो उसके बाद में कुछ भी और एक्स्ट्रा कुछ भी नहीं देखना है। ठीक है, वायरस क्या होते हैं, वायराइड क्या होते हैं, वायराइड क्या होते हैं, इनकी संरचना, वायरस क्या होते हैं छोड़ देना, वायराइड के बारे में पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और उसके बाद में जाएंगे यूकैरियोटिक कोशिका, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, यूकैरियोटिक कोशिका का आपको संरचना करना है, यूकैरियोटिक कोशिका के बारे में।
मोस्ट इंपोर्टेंट है। माइटोकॉन्ड्रिया पढ़ेंगे, राइबोसोम, माइटोकॉन्ड्रिया, लाइबोसोम, इसको पढ़ेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, मोस्ट इंपोर्टेंट है, ठीक है। और उसके बाद में हम देखेंगे प्लाज्मिड क्या होता है, plasmid is most important, plasmid के बारे में पढ़ेंगे, याद करके जाएंगे इसको। और अभिग्राम अभिरंजक के बारे में, बाकी इन क्वेश्चनों को नहीं देखना है, इन क्वेश्चनों को नहीं देखना है, ठीक है। और उसके बाद में नीचे पहुंच जाएंगे बेटा, नीचे देखो इसमें यूनिट नंबर हम देखेंगे थ्री में। अब क्या क्या पढ़ना है बेटा, यूनिट नंबर थ्री में हमें पढ़ना है शैवालों के जनन के बारे में, शैवाल किस प्रकार से जनन करते हैं और शैवाल के महत्व क्या है ये देखेंगे। और उसके बाद में आता है देखो आ, कह सकते हैं ओडोगोनियम की आवास और कोशिका जननांग के, ओडोगोनियम के बारे में पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है ओडोगोनियम के बारे में। और उसके बाद में हम नीचे जाएंगे, ठीक है, बॉल बॉक्स, देखो एक बॉल बॉक्स की संरचना, बॉल बॉक्स की संरचना मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको पढ़ लेना। और बॉल बॉक्स का जनन अंग संरचना पढ़ लेना, मोस्ट इंपोर्टेंट है। और देखो Ectocarpus is most important, Ectocarpus के बाद संरचना के बारे में याद करेंगे, ठीक है। पॉलीसाइक्लोनिया छोड़ दीजिए, एक्टोकार्पस और कारा का जनन अंग इसको आप याद करेंगे। MJPRU रोलखंड वाले की बात कर रहा हूँ, इसको याद कर लेंगे। उसके बाद में आ, देखो उसके बाद में बहुकोश के जिम्मेदारी छोड़ दीजिए, ठीक है। एंथीडियम की संरचना जैसे ग्लोबल कह सकते हैं, तो ग्लोबल देख लेना, स्ट्रक्चर ऑफ ग्लोबल के बारे में ये पढ़ लेना है। बाकी इन सबको छोड़ देना, कोई दिक्कत नहीं, इन सबको छोड़ देना। जो बॉक्स में बंद कर रहा हूँ उन क्वेश्चनों को याद करना है। यूनिट नंबर फोर में पहुंचेंगे और हाइड्रेक्सिया के एस्टकम जीवन चक्र रोकथाम के बारे में छोड़ दीजिए। राई कह सकते हैं देखो राइजोकस की लैंगिक जनन को छोड़ दीजिए। देखो राइजोकस के बारे में देख लेना, ये क्वेश्चन लाइफ साइकिल के लाइफ साइकिल के बारे में मोस्ट इंपोर्टेंट है। उसके बाद में हम नीचे जाएंगे और एग्रीकस के बारे में पढ़ेंगे, एग्रीकस के लाइफ साइकिल के बारे में, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। मेरा एग्रीकस क्या होता है, इसके लाइफ साइकिल के बारे में देखेंगे, ठीक है। फ्यूरेनियम का, का लाइफ साइकिल इसको छोड़ दीजिए और लाइफ का, और देखो ये देख लेना है मशरूम के बारे में, मशरूम का मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा, मशरूम के बारे में सिस्टम याद करेंगे, मशरूम के बारे में, ठीक है। और सिकंजा बंधन क्या होता है छोड़ दीजिए सिकंजा बंधन को, मशरूम इज मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप ध्यान से देखेंगे, ठीक है। परालैंगिकता क्या होती है, परालैंगिकता के बारे में पढ़ेंगे, परालैंगिकता और अनुवंशिकता, देखो परालैंगिकता अनुवंशिकता जो आ, कह सकते हैं जेनेटिक रिकम्बिनेशन कहते हैं, उसको आप पढ़ लेंगे, मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको आप पढ़ेंगे, ठीक है। सिकंजा बंधन पढ़ लेना बेटा, सिकंजा बंधन को पढ़ लेना, ये आप देखेंगे बस इतना। कवकों के विषम जलिकता के बारे में देख लेना बस ये, ठीक है। जो मैं छोड़ रहा हूँ बाकी किसी को नहीं पढ़ना है। अब यूनिट नंबर फाइव में पहुंचना है। यूनिट नंबर फाइव में तुम्हें क्या रटना है, ध्यान से देखना। मशरूम की कृषि किस प्रकार से की जाती है, मशरूम की कृषि कैसे की जाती है वो आप याद करेंगे। लाइकेन क्या होता है, लाइकेन क्या होता है बस इतना देखेंगे, लाइकेन क्या होता है और मशरूम की खेती कैसे की जाती है। अब यूनिट नंबर सिक्स में जाएंगे। यूनिट नंबर सिक्स में हमें क्या देखना है, देखो देखो पादप रोगों का वर्गीकरण, पादों में रोग मतलब पादप जो पौधे होते हैं उसमें रोग कैसे लगते हैं वो आप देखना है। इनके रोकथाम के बारे में आप किस प्रकार से इनको रोकथाम करेंगे वो याद करना है। और हमें नीचे जाना है बेटा, उसके बाद में आता है पास फोटो एलेंथिक छोड़ दीजिए, ठीक है, संगामी फफूंदी नाशक क्या होता है इसको देख लीजिए, संगामी फफूंदी नाशक के बारे में, ठीक है, ये पढ़ लेना। और बाकी पादप रोगों का संक्रमण विधि, पादप रोगों में संक्रमण विधि के बारे में देख लेना। बस इतने क्वेश्चन देखना है यहाँ, ठीक है। उसके बाद में हम यूनिट नंबर सिक्स सेवन में जाएंगे। सेवन में जाने के बाद में हम देखेंगे बेटा इसमें सबसे ज्यादा जो रोग आपको देखने को मिलेंगे, एक होगा देखो गन्ने का रेड, रेड डाटा बुक के बारे में, जैसे सॉरी रेड डाटा नहीं, रेड डा रेड डार्ट बुक कहते हैं, राड, ठीक है, रेड राड बुक कहते हैं, रोग बोलते हैं इसको। और इसको आप याद रखिए, गन्ने का जो रेड रॉड रोग है इसके रोकथाम, इसके लक्षण किस प्रकार से किया जाता है ये आप याद करेंगे। उसके बाद में नीचे हम जाएंगे और अरहर के बारे में नहीं देखेंगे, भिंडी के बारे में और बैंगन का भी नहीं देखेंगे, ठीक है, लिटिल फ्लावर ब्रिंजल इसको भी नहीं देखना है। सिट्रस कैंसर देखेंगे, नींबू का सिट्रस कैंसर मोस्ट इंपोर्टेंट है, आप इसको याद करेंगे, नींबू का सिट्रस कैंसर। और तंबाकू का मोजेक रोग, तंबाकू का मोजेक रोग और ब्लैक बूट जो होता है गेहूं का काला तना रोग होता है, इसको आप याद करेंगे। बस इतना क्वेश्चन देखना है, बस ये बाकी रोग और कोई नहीं देखना है। बाकी रोग तो उसमें बहुत सारे दे रखे हैं, लेकिन जो मैं आपको बता रहा हूँ भाई आठ यूनिट नंबर आठ में हमें जो याद करना है वो विटामिन क्या होता है ये देखेंगे, प्रकार को याद करेंगे। और रिकम्बोनेट वैक्सीन को देख लेना, ठीक है, सॉरी इसको छोड़ो, एंजाइम क्या होता है, एंजाइम का वर्गीकरण ये देख लेना। और बाकी आ, देखो माइकोप्लाज्मा ऑफ the world इसको देखना छोड़ देना है, इसको सिंगल से कैसे सिंगल सेल प्रोटीन क्या होता है इसको पढ़ लेना एक बार। किडवन के लिए, किडवन के लिए क्या होता है ये मोस्ट इंपोर्टेंट है बेटा किडवन के लिए। और उसके बाद में आता है हमारा देखो नाइट्रो नाइट्रोजन का स्थिरीकरण जीवाणु किस प्रकार से करते हैं ये देख लेना है। बस इतने क्वेश्चन पढ़ना है जो भी mjpru रोहिलखंड यूनिवर्सिटी के छात्र हैं, बाकी कुछ एक्स्ट्रा मत पढ़ना, कोई दिक्कत नहीं है, बाकी आपको फेल करने वाला कोई नहीं है बेटा। जो क्वेश्चन मैंने आपको बताया इस क्वेश्चन के अलावा कुछ और मत पढ़ना, आपको फेल करने वाला कोई नहीं है। जो भी mjpru रोहिलखंड यूनिवर्सिटी से छात्र है वो इस क्वेश्चन को रट ले अच्छी तरीके से और 85% लेके आना, आपको टॉप करना है बेटा, तो इस प्रकार से आपको ये करना पड़ेगा। तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को प्रेस कर देना, ज्यादा से ज्यादा दोस्तों को शेयर कर देना। Thank you for watching this video, bye bye दोस्तों।